Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel Vikas31Tech में। तो फ्रेंड्स, YouTube की तरफ से एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट आया है और ये जो अपडेट है वो आपको मेल के रूप में मिला होगा। और इस अपडेट में YouTube ने खुद बताया है कि 2023 के अंदर आपको अपने शॉर्ट चैनल को कैसे ग्रो करने हैं, उसने सारे आइडियाज़ आपको दिए हैं, सब कुछ इसमें अच्छे से एक्सप्लेन किया है। तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखना है क्योंकि मैं आपको इस अपडेट के बारे में कंप्लीट जानकारी देने वाला हूँ। और वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं।
तो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं अपने लैपटॉप की स्क्रीन पे। मैं आपको लैपटॉप से इसलिए बता रहा हूँ, इसकी स्क्रीन बड़ी है, आपको अच्छे से समझ में आएगा। फ़ोन से भी आप इसी चीज़ को देख सकते हैं। आपको कुछ इस तरीके का मेल आया होगा जिसमें लिखा हुआ है कि what does 2023 look like for you. ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं मेल में ईयर ऑफ यू लिखा हुआ है और यहाँ अच्छी सी फोटो लगा रखी है, हमारा लोगो जो है चैनल का। उसके बाद यहाँ पे नीचे लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं hit the reset button, it's a new year to do what you love and try your ideas, whether that's connecting with your audience in new ways and growing your channel. 10 fans what you want to explore this year in a short using hashtag year of you. मतलब ये आपके क्या आप इस साल में क्या क्या शेयर करना चाहते हैं शॉर्ट्स के थ्रू अपने चैनल पे, उसके बारे में ये लिखा हुआ है। ठीक है, जिससे आप अपनी ऑडियंस से कनेक्ट हो सकते हैं नए नए तरीके से और अपने चैनल को ग्रो कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे शेयर your short पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने कैमरा ओपन हो जाएगा, जहाँ से आपकी गैलरी, जहाँ से आप अपनी शॉर्ट कोई भी अपलोड कर सकते हैं बना के या गैलरी से। उसके बाद नीचे यहाँ पे लिखा हुआ है कि आप अपने शॉर्ट चैनल को ग्रो कैसे कर सकते हैं इस साल में, मतलब 2023 के अंदर आपको कैसे अपने शॉर्ट चैनल को ग्रो करना है, उसके बारे में यहाँ पे आपको कुछ गाइडलाइंस दे रखी हैं, कुछ गाइड किया गया है, 6 पॉइंट आपको यहाँ पे दे रखे हैं। तो मैं आपको ज़्यादा डिटेल में इन्हें नहीं बताऊंगा, मेन मेन आपको बताऊंगा। ठीक है, बाकी आप इन्हें डिटेल में अच्छे से पढ़ भी सकते हैं। जैसे पहला पॉइंट है ग्रोइंग ऑन शॉर्ट्स, इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करते ही ये इस तरीके से पेज ओपन हो जाता है। यहाँ पे लिखा हुआ है create and earn with short form video on YouTube. आप शॉर्ट वीडियो बना के यूट्यूब से कैसे पैसे कमा सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे लिखा हुआ है सबसे पहले, इसमें आप यहाँ पे नीचे देख सकते हैं, यहाँ पे बता रखा है कि आपको किस तरीके से शॉर्ट बनाने हैं। यहाँ पे देखिए मेक it with mobile, इस पे क्लिक करेंगे तो आप इसे पढ़ भी सकते हैं कि आप अपने फ़ोन के थ्रू शॉर्ट बना सकते हैं। जस्ट आपको वीडियो शूट करनी है। ठीक है, नाइन रेस्टो सिक्सटीन में।
उसके बाद यहाँ पे YouTube is your short sound track, आप अपने जो शॉर्ट वीडियो बनाएंगे उसके अंदर आप म्यूज़िक यूज़ कर सकते हैं, वो आप YouTube लाइब्रेरी से ले सकते हैं। YouTube का जो म्यूज़िक है इनबिल्ट आप वहाँ से यूज़ करके बनाएं, ठीक है। तो आपको कॉपीराइट जैसी चीज़ों से दूर रहेंगे। और where your shorts show up, जहाँ पे आपके जो शॉर्ट्स हैं वो लोगों को दिखाई देते हैं, जो आपका वॉचिंग वाला एरिया है, ठीक है, शॉर्ट्स फीड से या फिर ब्राउज हिस्ट्री से, जहाँ से भी लोग आपकी शॉर्ट्स को जितना ज़्यादा देखेंगे उतना ज़्यादा आपका चैनल जो है वो ग्रो करेगा। इसी तरीके से आप यहाँ पे नीचे भी काफ़ी सारी चीज़ें हैं आप पढ़ सकते हैं, ठीक है, डिटेल में मैं आपको मेन मेन पॉइंट यहाँ पे बता रहा हूँ। उसके बाद हम वापस आ जाएंगे यहाँ पे। अब दूसरे पॉइंट की यहाँ पे लिखा हुआ है फाइंडिंग न्यू कंटेंट स्ट्रेटजी, ठीक है, नए नए कंटेंट की स्ट्रेटजी आप कैसे फाइंड करेंगे, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ, लिखा हुआ है यहाँ पे कीप योर कंटेंट फ्रेश, ठीक है, आपके सामने ये लिखा आ गया। Even if you have a loyal audience, there is always the chance that you are missing viewers who would love your channel. Here are some tools and tips that can help you attract new viewers and more of them. मतलब यहाँ पे लिखा हुआ है कि कुछ व्यूअर्स ऐसे हैं जो आपके चैनल तक नहीं पहुँच पाते और आपके चैनल से जो आपकी कैटेगरी से रिलेटेड चैनल है उसे देखना वो पसंद करते हैं। तो उसके लिए आपको यहाँ पे इन्होंने अच्छे से गाइड किया हुआ है कि आप कैसे अपने व्यूअर्स को इंक्रीज कर सकते हैं, उन्हें अट्रैक्ट कर सकते हैं अपनी ओर। तो यहाँ पे सबसे पहले ये देखिए कंसीडर कोलेब्रेशन, आप कोलेबरेट कर सकते हैं अदर जो क्रिएटर्स हैं उनके साथ, यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे यही लिखा हुआ है कि आप दूसरे क्रिएटर्स के साथ कोलेबरेट करें, उनसे साथ वीडियो बनाएं। आपने YouTube पर भी देखी होंगी कोलेबरेशन वीडियो, तो उससे आप दोनों की जो ऑडियंस है उससे आपके चैनल पे ग्रोथ बढ़ेगी। उसके बाद यहाँ पे है try out YouTube live, YouTube live करना शुरू करें आप अपने चैनल के ऊपर, ठीक है। YouTube पर लाइव आएँ, पाइवेट योर कंटेंट, अपने कंटेंट को पाइवेट करें, ठीक है, जब भी आपको ज़रूरत हो लगे ऐसा। और अगर आपके माइंड में कुछ ऐसा आ रहा है, यहाँ पे लिखा है स्टार्ट ए सेकेंडरी चैनल, कि आपको इस टॉपिक से रिलेटेड, जैसे आपका किसी एक कैटेगरी का चैनल है और आप किसी दूसरे कैटेगरी की वीडियोस भी आपके माइंड में आ रहे हैं कि मैं इस पर भी वर्क कर सकता हूँ, इसकी वीडियोस भी बना सकता हूँ, तो उसके लिए आप एक फ्रेश चैनल बनाएं। तो स्टार्ट ए सेकेंडरी चैनल, दूसरा चैनल बनाएं और उस पर वो वीडियोस अपलोड करें, ठीक है, तो वो आपको ज़्यादा अच्छे रिजल्ट देगा एज़ कंपेयर टू आप उसे पहली वाली पे डालें। इससे बढ़िया है आप उसके लिए नया चैनल बनाएं। तो इस तरीके का भी आप, आप एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं, ठीक है, दूसरा चैनल भी बना सकते हैं। और कीप it fun, मतलब आप अपनी शॉर्ट्स को क्रिएटिव बनाएं, कुछ उसमें फनी चीज़ें करें, ठीक है, जिस भी रिलेटेड आपका जो शॉर्ट है उससे रिलेटेड उसे इंटरेस्टिंग बनाएं, जिससे व्यूअर्स उसे देखने के लिए मजबूर हों, वो आपके शॉर्ट वीडियो को पूरा देखे बिना ना जाएं। कुछ इस तरीके का उसमें कुछ सस्पेंस, कुछ क्रिएटिविटी आप अपनी तरफ से क्रिएटिविटी डालें, ठीक है, जिससे आपका शॉर्ट जो है वो जल्दी से तेज़ी से ग्रो हो। अब वापस आ जाते हैं थर्ड पॉइंट के बारे में बात करते हैं, जिसका नाम है बिल्डिंग योर कम्युनिटी, ठीक है। तो आपको अपनी कम्युनिटी को कैसे बिल्ड करना है उसके बारे में यहाँ पे टिप्स दी हुई हैं आपको। बिल्डिंग योर कम्युनिटी आ गया।
यहाँ पे नीचे आएंगे तो यहाँ पे भी मैं आपको कुछ पॉइंट्स बता देता हूँ। How to interact with your audience, यहाँ पे लिखा हुआ है कीपिंग द कन्वर्सेशन गोइंग, मतलब जो आपकी वीडियो पे कमेंट आते हैं उस पे आप रिप्लाई ज़रूर करें। अगर आपके किसी वीडियो पे कमेंट आ रहा है, कुछ कोई भी फ़ैन या फिर कोई भी व्यूअर आपकी वीडियो पे कोई क्वेश्चन कर रहा है, आप उसका रिप्लाई ज़रूर करें, ठीक है। और मैनेजिंग द कमेंट्स, आप अपनी कमेंट्स, यहाँ पे भी वही चीज़ है, ठीक है, आप अपनी कमेंट्स को मैनेज करना सीखें। उसके बाद यहाँ पे डीलिंग विद हार्मफुल कमेंट्स, अगर आपको गलत तरीके के कमेंट्स आ रहे हैं तो आप उन्हें ब्लॉक कर सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं। और अब तो जब आप अपनी वीडियो अपलोड करने जाते हैं उसमें नीचे आपको ऑप्शन भी मिलते हैं कि आपको किस तरीके के हार्मफुल कमेंट्स को आप पहले ही ब्लॉक कर सकते हैं। तो हर तरीके की अब इसमें अपडेट भी है youtube में, जिससे आपके जो चैनल है वो भी सेफ रहेगा और आप हार्मफुल कमेंट से भी बच जाएंगे, ठीक है। यहाँ पे ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। उसके बाद नीचे यहाँ पे आप और भी अपनी कम्युनिटी को बिल्ड करने के लिए न्यू ईयर्स को फाइंड कर सकते हैं, फैंस को कोलैबोरेट वाइज वाइजली, ठीक है, कोलैबोरेट करना है आपको सही ढंग से। Get familiar with meta data, add captions to your videos के अंदर कैप्शंस लगाने हैं। यहाँ पे आप और अच्छे से पढ़ सकते हैं इन्हें, ठीक है। मैंने आपको मोटा मोटा बताया है। अब बात करते हैं फोर्थ पॉइंट के बारे में, earning money on youtube, इस पर क्लिक करेंगे। फोर्थ पॉइंट है ये हमारा, how to make money on YouTube. तो इसमें आप में से काफ़ी सारे लोगों को ये पता ही होगा किस तरीके से है। तो आप एलिजिबिलिटी यहाँ से चेक कर सकते हैं, ठीक है। आप देख सकते हैं शॉर्ट्स का चैनल है तो 1000 सब्सक्राइबर और 10 मिलियन का आपका जो वॉच टाइम है वो आपका शॉर्ट व्यूज़ लास्ट 90 दिनों के अंदर पूरे होने चाहिए, मतलब पिछले 3 महीने में आपके 1000 सब्सक्राइबर और 10 मिलियन व्यूज़ होने चाहिए आपके शॉर्ट चैनल पे। और लॉन्ग का है तो 1000 सब्सक्राइबर और 4000 घंटे का वॉच टाइम पिछले एक साल में आपका होना चाहिए आपके चैनल के ऊपर। उसके बाद आप अपने चैनल को मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे नीचे है मल्टीपल वेज टू अर्न, ठीक है। यहाँ पे आप इन्हें और डिटेल में पढ़ सकते हैं। यहाँ पे super chat, super stickers, YouTube shopping के थ्रू भी आप अर्निंग कर सकते हैं। सुपर चैट, सुपर स्टिकर्स आपको लाइव में मिलते हैं, ठीक है। आपका सुपर थैंक्स होता है, एक सुपर थैंक्स यहाँ पे लास्ट में है, देख सकते हैं। सुपर थैंक्स आपको वीडियो के नीचे भी दिखाई देता है। चैनल मेंबरशिप के थ्रू भी आप, आप पैसे कमा सकते हैं। ब्रांड कनेक्ट के साथ, मतलब आप youtube पे किसी ब्रांड का प्रमोशन करें उसके थ्रू भी आप पैसे कमा सकते हैं। तो ये काफ़ी सारे तरीके हैं यहाँ पे। उसके बाद हम बात करते हैं फिफ्थ पॉइंट के बारे में, जो है levelling up with YouTube gaming. इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे लिखा हुआ है level up with YouTube gaming. यहाँ पे नीचे आएंगे, यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ इन्होंने क्या क्या दिया हुआ है। यहाँ पे आप देख सकते हैं video on demand, live streams, shorts, ठीक है, ये सब आप कर सकते हैं यहाँ पे। और इसमें नीचे और भी है, आप गेम खेल सकते हैं यहाँ पे। Super charge your content, let your gaming personality shine through, keep viewers watching the विद प्लेलिस्ट, ठीक है। आप गेमिंग का यहाँ पे शॉर्ट्स बना सकते हैं। हर तरीके से आप अपने चैनल को यहाँ पे ग्रो करवा सकते हैं। अगर आप गेमिंग से रिलेटेड बता बनाते हैं शॉर्ट्स तो वो सारा यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं अच्छे से कि कैसे आपको ग्रो करना है, ठीक है। अब बात करते हैं सिक्स पॉइंट के बारे में। ये है गोइंग लाइव ऑन youtube, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे लाइव स्ट्रीमिंग ऑन youtube आपको कैसे करनी है, अब ग्रो होने के लिए इसमें क्या टिप्स हैं। अगर आप लाइव स्ट्रीमिंग करेंगे तो उसका सबसे बड़ा बेनिफिट है आप अपने ऑडियंस के साथ या और भी जो ऑडियंस है उसके साथ आप कनेक्ट हो सकते हैं, आपकी रीच बढ़ेगी। वो लाइव करने से आप अर्निंग अच्छी कर पाएंगे, ठीक है। और जब आप पाँच सात लाइव कर लेंगे तो आप अपनी लाइव को एनालाइज भी ज़रूर करें कि आपकी किस लाइव में ज़्यादा लोगों ने रिस्पॉन्स किया है या ज़्यादा ऑडियंस आपके साथ जुड़ी है किस लाइव में, तो आपको इससे पता लगेगा कि आपको किस तरीके की लाइव अपने youtube चैनल के ऊपर करनी चाहिए, चाहे शॉर्ट का चैनल हो या लॉन्ग का चैनल हो, ठीक है। और भी आप यहाँ पे नीचे अच्छे से पढ़ सकते हैं सारी चीज़ों को। मैंने मोटा मोटा आपको बता दिया है छः पॉइंट। इन तरीकों से आप 2023 में अपने youtube चैनल को, शॉर्ट का जो आपका youtube चैनल है उसे आप ग्रो कर सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छे से समझ में आ गई होगी। अगर फिर भी वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन है, कोई क्वेरी है आपके माइंड में, तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.